आज हम लोग अचारी पनीर कैपसिकम बनाएंगे, बनाने में बहुत इजी है, जटपट बन जाती है, तो चलिए हम लोग मिलकर बनाते हैं, आज हम लोग अचारी पनीर कैपसिकम की सबजी बनाएंगे, तो उसके लिए पहले हम लोग पनीर थोड़ा सेक लेंगे, थोड़ा घी डालेंगे कड़ाई में, एक टीबूल स्पिर, ये दो मीडियम टमाटर है, इसमें हम अद्रक और एक अध्रक, एक हरी मिर्च डाल के इसको पीस लेंगे, ठीक है? इसको हलका सा बस बाइंडिंग की टूपे नहीं, उसके लिए हलका सामको बस प्राई करना है पनीर को, इसको निकाल लेते हैं, इसको ज्यादा लाग नहीं करना है, बस एक कोटिंग हलकी सी करनी है, बाकी का भी डाल देते हैं, इसको भी निकाल लेते हैं, अब अचारी बनाने के लिए इसमें हम लोग पच्पोरन टालेंगे, एक बड़ा चमच, अचारी फ्लेवर के लिए, थोड़ा हींग डालेंगे, और इसमें कैप्सिकम डाल देंगे, राई इसकी कैप्सिकम है, थोड़ा कट कुछ सेखेंगे, जब तक यह सिखता है, हम तामातर पीस लेता है, बोड़ा सा कैप्सिकम को भूंज लेंगे, कैप्सिकम को ज़्यादा गलाने का नहीं अभी, अब इसमें हम लोग टमेटो प्यूरी डाल देंगे, अब इसमें हम लोग थोड़ी मसाले डालेंगे, थोड़ी हल्दी, धनिया पाउडर थोड़ा, थोड़ा बूना जीरा, थोड़ा सा गर्म मसाला, इसको भूंजेंगे, मसाला को, यह सबजी बहुत एज़ी है, पट से बन जाती है, यह कुछ करना नहीं होता, इसमें हल्की सी चीनी देंगे, स्लाइट अब इसमें पनीर डाल देंगे, और मिक्स करेंगे, इसमें नमक अभी डालना बाकी है, नमक देंगे, मिक्स करेंगे टुसी, पनीर में मसाले सारे कोट अच्छा सी होने देते हैं इसको डग देते हैं दो मिनट के लिए चेक करते हैं शबजी रेडी बहें शबब करते हैं अचारी पनीर कैप्स्टिप कोट दो डग करते हैं रेडी है यह आप केवल रोटी नान तंटूरी किसी के साथ भी खा सकते हो सबजी रेडी है